हेलो नमस्कार, myself Anil Kumar Yadav Suraj. Student, यदि आप हमारे अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे जाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप हमारे अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे जा सकते हैं। यदि आप हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सेकंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिख रहा है, इस लिंक पे क्लिक करके आप हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। यदि आप अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं और आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सएप ग्रुप को लिंक पर क्लिक करके व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं।
आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कुलाम का वैद्युत बल संबंधी नियम। यहाँ पे एक प्रश्न उठकर आया है, कुलाम का वैद्युत बल संबंधी नियम लिखिए। अगर इसी क्वेश्चन को थोड़ा सा चेंज करके देखा जाए तो दूसरा हमारा क्वेश्चन बन जाएगा, दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाले आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण बल के लिए कुलाम का नियम लिखिए। अब ये दोनों क्वेश्चन जो है एक ही तरह दिख रहा है, इसमें दोनों में बोला है कुलाम का वैद्युत बल संबंधी नियम लिखिए या दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण तथा प्रतिकर्षण बल लिखिए। तो ये दोनों जो है क्वेश्चन, इन दोनों का आंसर एक ही होगा। अब इसको हम बारी-बारी से आपको समझा देते हैं, डिटेल्स में समझाएंगे, पूरी तरह समझाएंगे, आप वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो सबसे पहले उठता है कुलाम का नियम क्या है। तो कुलाम का नियम पहले समझ लीजिए। तो देखिए कुलाम का नियम क्या है। सन 1785 ईस्वी में फ्रांसीसी वैज्ञानिक कुलाम ने दो आवेशों के बीच लगने वाला बल संबंध के बीच में एक नियम दिया था और उसे कुलाम का नियम कहते हैं। इस नियम के अनुसार क्या है, इसका मेन जो परिभाषा है इसको ध्यान दीजिएगा। दो स्थिर बिंदु आवेशों के मध्य लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल दोनों आवेशों के मात्राओं के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अब ये तो हो गया इसका परिभाषा, इसको आप लिख सकते हैं, लेकिन ये किस प्रकार होगा, अब इतना याद करना तो बहुत ही मुश्किल होता है। सभी लोग कहते हैं फिजिक्स को याद करना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर एक्सपर्ट की बात करें तो फिजिक्स को याद करना बहुत ही सरल होता है और आज हम इसी के लिए बताने वाले हैं कि ये जो आपने अभी पढ़ा है, दो स्थिर बिंदु आवेशों के मध्य लगने वाला आकर्षण प्रतिकर्षण बल, इस प्रकार से जो आपने अभी पढ़ा है इसको किस प्रकार से हम याद कर सकते हैं। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप बताना शुरू करते हैं। यदि दो बिंदु आवेश Q1 व Q2 एक दूसरे से R दूरी पर स्थित हो तो कुलाम के नियम से उनके बीच लगने वाला बल, अब हम इसको एक छोटा सा ग्राफ के माध्यम से बताना शुरू करेंगे। जैसे ये हमारा कोई आवेश है Q1 नाम से, और एक यहाँ पे हमारा कोई आवेश है Q2 नाम से, और इन दोनों के बीच की दूरी, ये हमारा दो आवेश है, इन दोनों के बीच की जो दूरी है उसे ले लेते हैं R। ये हमारा दूरी है R। तो वही जो बोला है आपका, यदि दो बिंदु आवेशों Q1 व Q2 एक दूसरे से R दूरी पर स्थित हो, एक दूसरे से कितनी दूरी पर, R दूरी पर स्थित हो, तो कुलाम के नियम से उनके बीच लगने वाला बल क्या होगा वही हम बताने वाले हैं। तो देखिए लगने वाला बल F proportional Q1 Q2 होगा, ठीक है। या देखा जाए उनके बीच की दूरी क्या है, R है, तो ये हो जाएगा F proportional one upon R square, या मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो मिल जाएगा F proportional Q one Q two upon R square, ठीक है। बहुत ही सिंपल तरीके से आपको समझ में आएगा, ऐसा नहीं कि बहुत ही हार्ड है, बहुत ही सिंपल तरीके से आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब इस प्रपोजनल को हटाते हैं, यदि ध्यान से समझिएगा, यदि इस प्रपोजनल को हटाते हैं तो वहां पे हमें एक क्या मिलेगा, एक नियतांक मिलना चाहिए, तो वो नियतांक ले लेते हैं F is equal to, proportional हटा दिए तो क्या आ गया, is equal to K Q one Q two upon R square. अब ये जो के आया हुआ है ये क्या है और इसका नाम क्या है, इसका मात्रक कितना होता है, इसका सब कुछ ये भी लिखना पड़ेगा, क्योंकि ये अपने मन से तो लगाएंगे नहीं, इसलिए इसका नाम भी लिखना पड़ेगा। तो आपको यहाँ लिखना पड़ेगा जहां के अनुक्रमानुपाती नियतांक है, ठीक है। हमें ये पता चल गया कि के क्या है, अनुक्रमानुपाती नियतांक है। या देखा जाए के का मान क्या है तो आपको लिखना पड़ेगा प्रयोगों द्वारा, प्रयोगों द्वारा के का मान, मान कितना है 9.0 गुणे ten to power nine newton metre square प्रति कूलाम स्क्वायर। ये इतना प्राप्त हुआ है किसका मान, इस के का मान, जो कि हमारा अनुक्रमानुपाती है, ठीक है। इतना प्राप्त करने के बाद अब देखिए हम यहाँ पे के की वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे, कौन सा मान, 9.0 गुणे टेन टू पावर नौ, उसको पुट कर लेते हैं तो मिल जाएगा F is equal to nine point zero गुणे टेन टू पावर नाइन, ये मैंने पुट कर लिया। साथ में उसके बाद क्या है, Q one Q two upon R square, ठीक है, इतना क्लियर है। अब इसके बाद देखिए, अब ये के क्या है, के को और किस भाषा में हम लिख सकते हैं, ये जो हमारा के अनुक्रमानुपाती है उसको और किस भाषा में लिख सकते हैं उसको भी हम आपको दिखा देते हैं।
तो वायु तथा निर्वात में के बराबर one upon four pi epsilon zero भी लिखा जा सकता है। मतलब के का मान किसमें, वायु तथा निर्वात में आपको one upon four pi epsilon zero भी लिख सकते हैं। तो ये वैल्यू हम कहाँ पुट करेंगे, इस के के स्थान पे। के का मान तो ये टोटल था, इसके स्थान पे हम ये वैल्यू पुट करेंगे तो मिल जाएगा F is equal to one upon four pi epsilon zero Q one Q two upon R square. ठीक है, इतना क्लियर है। अब देखिए ये जो एप्सिलॉन जीरो आ रहा है, एप्सिलॉन जीरो जो आ रहा है, अब ये क्या है, इसका कोई नाम होना चाहिए, इसका मान होना चाहिए और इसका मात्रक भी होना चाहिए। तो वो क्या है, चलिए उसको भी बता देते हैं। तो एप्सिलॉन जीरो को वायु तथा निर्वात की विद्युतशीलता कहते हैं। तो आपको पता चल गया एप्सिलॉन जीरो को क्या कहते हैं, विद्युतशीलता। ठीक है, अब इसका मान क्या है, इसका मान 8.85 गुणे ten to the power minus twelve coulomb square प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर, ये इसका मात्रक होता है। तो आपको दो चीजें क्लियर हो गया, एप्सिलॉन जीरो को विद्युतशीलता कहते हैं, इसका मान ये है और इसका ये मात्रक है। ठीक है, इतना क्लियर है। लेकिन एक चीज आपको थोड़ा सा डाउट लग रहा होगा, यदि नहीं लग रहा तो मैं आपको बताते, बता देता हूं कि क्या डाउट है। वायु तथा निर्वात में क्या है, ठीक है, ये भी कुछ पॉइंट बनती है आपकी कि वायु तथा निर्वात आखिरकार है क्या, ये भी समझ लीजिए। तो देखिए, यदि दोनों आवेशों के माध्यम वायु तथा निर्वात के स्थान पर कोई और अगर कोई अन्य परावैद्युत माध्यम आता है तो वो क्या-क्या हो सकता है, जैसे कोई तेल, कांच या अभ्रक, इस प्रकार से कुछ भी है वो कोई अन्य परावैद्युत माध्यम आ सकते हैं। तब अगर ये होगा तब उस बल F का मान क्या होना चाहिए, one upon four pi epsilon zero K Q one Q two upon R square. अब यहाँ पे एप्सिलॉन जीरो के बाद मैंने एक के लिखा हुआ है और ये क्या है, के एक बीमाहीन नियतांक यहाँ पे माना जाएगा। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं जहां के एक बीमाहीन नियतांक है। अगर इसका बीमा निकाला जाए तो के का क्या मिल जाएगा, के एक हमारा बीमाहीन नियतांक है। ठीक है, तो आपको क्लियर हो चुका होगा कि कुलाम का नियम क्या है और उसको किस तरह से प्रूफ मैंने कर दिया कि कुलाम का मान कितना है और कुलाम के बल संबंधी नियम क्या है।
यदि आप इस प्रकार से किसी भी परिभाषा को याद करना चाहते हैं या उसका निगमन चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें, आपको आगे बता दिया जाएगा कि किस प्रकार से याद करें और बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बताया जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।